हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में आपका। देखिए दोस्तों, आपके सवालों के जवाब जो है, आप लोगों के सवाल जो हैं वो बहुत जेन्युइन सवाल हैं कई कैंडिडेट्स के, कि अब एक ऐसा प्रश्न जो है एसएससी जीडी के कैंडिडेट्स के जहन में घूम रहा है कि कितना कट ऑफ बढ़ेगा। देखिए दोस्तों, एक बात आपको बता देता हूं कि आप पहली बात तो 2015 की जो भर्ती है उससे इसको कतई तुलना ना करें, क्योंकि 2015 की भर्ती में जहां 8 नंबर तक बढ़ गए थे, 10 नंबर भी किसी राज्य में बढ़ा था, तो वो अब इस बार जो है वो 3 नंबर 4 नंबर पर सिमट जाएंगे, 2.5 नंबर पर भी सिमट जाएंगे। कुछ राज्यों में वैकेंसी भी खाली रहेगी। उसकी वजह आपको बता देता हूं कि दशमलव के बाद में भी 5 डिजिट तक जो है आपके कट ऑफ है। ये आपके लिए सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है आपके लिए। देखिए, जब एडिशनल कैंडिडेट्स की लिस्ट आई थी उससे यदि आप मैच करते हैं तो जहां 30 कैंडिडेट 50 कैंडिडेट जो है वो आधा नंबर पे सिमट गए। कुछ राज्यों में 50 कैंडिडेट या 60 कैंडिडेट नए आए तो कट ऑफ जो है मुश्किल से आधा नंबर डाउन I. तो इसका मतलब जो है आधा वो पॉइंट फाइव पे 50 कैंडिडेट हैं, तो आप समझ सकते हैं दोस्तों कि अगले पॉइंट फाइव पे कितने होंगे। तो कट ऑफ कितना बढ़ेगा उसके लिए आप अलग से हमें कमेंट करते हैं, कॉल करते हैं। उसके लिए आपको बता दूं बेहतरीन तरीका है कि हमारी प्लेलिस्ट में आप जाएं और वहां पर कट ऑफ के 17 वीडियोस बनाए हुए हैं, उनको आप देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा। बहुत ही अच्छे तरीके से बहुत एनालिसिस करके वो वीडियोस बनाए गए हैं। दूसरा पॉइंट हमारे बहुत सारे साथियों का है कि काफ़ी यूट्यूब पर और अनावश्यक वीडियोस इधर उधर का सोशल मीडिया पे चला कि पेरेंट्स के नाम में मिसमैच होता है तो आउट कर दिया जाता है। देखिए, ऐसा कतई नहीं होता है कि पेरेंट्स के नाम पे मिसमैच होने पर आउट कर दिया जाए। पेरेंट्स का आपका जो डॉक्यूमेंट में आपका नाम है वो आपको अपने नॉमिनेशन फॉर्म में दे देना है, जो आपने फॉर्म फिल किया था उसमें नाम है। जिनका मिसमैच किया उनको आउट किया जा चुका है, अब आपको आउट नहीं किया जाएगा। अब कुछ कैंडिडेट्स को ये प्रॉब्लम है कि हमारे पेरेंट्स के रिकॉर्ड में और उनके आधार कार्ड में नाम में प्रॉब्लम है। देखिए, उनके रिकॉर्ड में प्लस उनके आधार कार्ड में प्रॉब्लम है तो आप उनका आधार कार्ड चेंज करवा सकते हैं, लेकिन आधार कार्ड में नाम चेंज करवाने का एक आवश्यक शर्त यह है कि नाम का प्रूफ होना चाहिए। प्रूफ भी कैसा कि 10वीं की मार्कशीट। अब सपोज कीजिए कि हमारा देश तो गांव में बसता है, कोई महिला ऐसी है कि जो 10वीं पास किया वो स्कूल भी नहीं गई, अब हम चाहते हैं कि उनके आधार कार्ड में नाम चेंज हो जाए, वहाँ बड़ी परेशानी आ रही है। तो ऐसे कैंडिडेट्स को डरने की ज़रूरत नहीं है। गार्जियन का या पेरेंट्स का आपसे उस समय आधार कार्ड मांगा जाएगा, आईडी, जब आप फैमिली कार्ड बनवाते हैं, और वो फैमिली कार्ड तुरंत आपके ट्रेनिंग में जाते ही नहीं बनेगा, वो जब आप अपनी यूनिट में चले जाएंगे, ज्वाइन कर लेंगे, उस समय बनेगा।
तो उसमें आपको कतई टेंशन करने की ज़रूरत नहीं है। यदि थोड़ा बहुत मिसमैच है या यहाँ तक कि यदि पूरा नाम भी मिसमैच है तो भी एफिडेविट देने से आपका काम हो जाएगा। एफिडेविट जो है वो कैसे बनेगा उसके बारे में भी अलग से वीडियो बना दिया गया है। अब दोस्तों, एक हमारे साथियों के साथ में एक बहुत बड़ा प्रश्न है कि बीएसएफ ट्रेड्समैन की नेक्स्ट भर्ती कब आएगी। तो दोस्तों, बीएसएफ ट्रेड्समैन की नेक्स्ट भर्ती जो है वो जनवरी के बाद में कभी भी आ सकती है, आप बिल्कुल रेडी रहें। बीएसएफ आरओआरएम का फाइनल रिजल्ट उसको भी हम डिस्कस करेंगे। इसमें बहुत सारे कैंडिडेट्स कमेंट करते हैं कि मेरा शादी उस समय नहीं हुआ था जब मैंने फॉर्म फिल किया था, अभी मेरी शादी हो गई है तो क्या मुझे प्रॉब्लम होगी? कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। प्रॉब्लम क्यों होगी? शादी हो सकती है, आप 21 साल से उम्र ज़्यादा है आपकी, कोई दिक्कत नहीं है शादी होने में। तो आइए डिस्कस करते हैं आप लोगों के कमेंट्स जो आप लोग कमेंट करते हैं। कमलेश बिसेन का बहुत ही जेन्यून सा पॉइंट है कि मैं मध्य प्रदेश नक्सल की जनरल 110 सीट है और यहाँ की कट ऑफ 55 है, मध्य प्रदेश जनरल एरिया की 75 है। जो लड़के नक्सल एरिया वाले जिनके नंबर 55 के ऊपर हैं वह नक्सल में तो शामिल हैं, लेकिन नंबर ज़्यादा होने के कारण अब इनका जो जेन्यून पॉइंट है ये इनका ये मानना है कि मैं संजय कुमार थैंक यू, जो कमलेश का जो पॉइंट है वो इनका है कि मेरे अभी जो मार्क्स हैं वो मैं जर्नल एरिया में जा रहा हूँ, यदि मैं जर्नल की मेरिट में नहीं आता हूँ तो मेरा क्या होगा। देखिए, आप जर्नल की मेरिट में नहीं आते हैं तो आप ऑटोमेटिक आप नक्सल की मेरिट में शिफ्ट हो जाएंगे, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। सर मैं बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट से हूँ, वेस्ट बंगाल कट ऑफ से 12 नंबर ज़्यादा है, 12 नंबर ज़्यादा है। झोरोल घोष, आप 100% भर्ती हैं, आपको कोई नहीं रोकने वाला है, ये गारंटी है हमारी। आप इसका पीडीएफ ये सॉरी ये जो है पिक आप स्क्रीनशॉट लेकर रख लीजिए, आपको कोई नहीं रोकने वाला है, 100% आप भर्ती हैं। अब ये नाम में सोफिकुल का प्रॉब्लम है कि मेरा सब डॉक्यूमेंट्स में मेरे पापा का नाम है आमिर हुसैन, लेकिन मेरा वोटर आईडी में आमिर हुसैन, अमीर हुसैन हुसैन। अब ये देखिए इनके एच और ओ, तो ये वोटर आईडी आधार ये जो है आपसे सिर्फ एक आईडी जो आपकी लगेगी, आपसे कि सिर्फ आधार कार्ड आपको अपनी आईडी के रूप में आप रखिए, बाकी आपको कोई दूसरी आईडी आपको शो करने की ज़रूरत वहाँ पर नहीं है। आपके ड्राइविंग लाइसेंस में नाम अलग है, कोई प्रॉब्लम नहीं है आपकी। जब डोमिसाइल सर्टिफिकेट बनाया था तब मेरा आईडी मांगा गया था, सो डोमिसाइल सर्टिफिकेट में मेरे पापा का नाम भी आमिर हुसैन है।
ओनली you के जगह ओ है, क्या रिजेक्शन? अब देखिए रिजेक्शन स्लिप अब नहीं आएगा सोफीकुल, आपके जो रिजेक्शन जो हैं उनका काम हो चुका है। अभी जो ऑर्डर हैं वो किन लोगों के आ रहे हैं, जो पकड़े गए थे इम्पर्सोनेशन, यानी कि दूसरे कैंडिडेट्स को बिठा के उन्होंने एग्ज़ाम दिलवाया था और फिजिकल में दूसरा कैंडिडेट गया था, मिसमैच हो गया था, अंगूठा पिक नहीं मिली थी, उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज हुई थी, वो गिरफ्तार हुए थे उस समय। तो ये जो है ऐसे कैंडिडेट्स हैं उनके पास रिजेक्शन आ रहे हैं। आपका किसी प्रकार का रिजेक्शन का कोई चांस नहीं है, आपके डॉक्यूमेंट वेरीफाई हो चुके हैं। प्लस यदि आपका अंगूठा मिसमैच था उस समय और आपसे सत्तर पेज का फॉर्म भरवा लिया है तो भी आप निश्चिंत रहें, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगी, क्योंकि वो सर्टिफाई किया जा चुका है फोर्स के ऑफिसर, बोर्ड ऑफ ऑफिसर्स द्वारा, उसमें उन्होंने कोई ऑब्जेक्शन नहीं लिया है। ऑब्जेक्शन जिनके हुए थे उनके डीएमई के समय ये प्रॉब्लम आ चुकी है। फुल मेडिकल चेकअप करते हैं क्या आर्मी मेडिकल से पहले? रोहित माली, हम बिल्कुल डॉक्टर्स के साथ एसोसिएट हैं, हॉस्पिटल के साथ, वहाँ पर आपका कंप्लीट मेडिकल चेकअप जैसा आपका फोर्स में होता है उससे भी बेहतरीन तरीके से करवा के हम आपको प्रॉपर फाइल बनवा कर दी जाती है। आधार कार्ड पे 10 मिनट में, अब देखिए आकाशदीप का कहना भी बिल्कुल ठीक है। आकाशदीप जो है ये कहते हैं कि इन्होंने थोड़ा इनको हमारी बात जमी नहीं थी, तो ये कहते हैं कि आधार कार्ड पे 10 मिनट में सही हो जाता है, दसवीं की मार्कशीट साथ लेकर सुविधा सेंटर में सही हो जाता है। इतना तो समझा समझ रखा करो यार। बिल्कुल आकाशदीप बहुत अच्छी बात आपने कही है। ये समझ के बारे में आपको बता दूं कि इतनी समझ हमें ज़रूर है, लेकिन हम जो पॉइंट उठा रहे हैं उन कैंडिडेट्स का उठा रहे हैं जिनके मदर्स नेम, फादर्स नेम, विशेष रूप से मदर के पास बेटा दसवीं की मार्कशीट नहीं है। आकाशदीप, यदि ये मार्कशीट दसवीं की होती तो वो कैंडिडेट भी इतना भोला नहीं है कि वो हमें परेशान होकर कमेंट करता, वो चेंज करवा लेता, वो इतना सभी जानते हैं। तो वो आकाश, आपका कहना बिल्कुल जायज़ है कि समझ हमें रखनी चाहिए। अपनी दुकान कैसे भी चला रहे हो तुम सब? अकिल गेमिंग, बहुत बढ़िया आपने कमेंट किया। दुकान देखिए, दुकान जो है वो अपना रोजगार है वो, और उसको चलाना जो है हमारे संविधान में वैध दुकान चलाना सबको अधिकार दिया गया है, तो ये अवैध नहीं है किसी भी प्रकार से। मेरे साथ भी ऐसा हुआ, बोल रहा था इलाहाबाद से, डॉक्यूमेंट के नाम पर पैसा मांग रहे हैं, किसी के झांसे में नहीं आ जाना, वीडियो बनाकर बता दिया है आपको। एक दूसरे को सर सर क्यों बोल रहे हो, ऐसे वीडियो मत डालिए। अब प्रेम मरांडी, आपको बताएं कि जो अभी आपके पास अनुभव आपका नहीं है ऐसा कि ठगी वाले कॉल आपके पास आए हों, वरना वो लोग किस प्रकार के हथकंडे अपनाते हैं, आपको फाइनल मेरिट में आने के बाद भी आपको झांसे में ले लेंगे।
सर मैं बिहार से हूँ, मेरे पास भी कॉल आया था बीएसएनएल नंबर से। यदि आपके पास रिकॉर्डिंग है तो पंकज नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारा नंबर दिया जा रहा है, आप शेयर करें हमारे पास। खागेश बहुत बहुत धन्यवाद आपका। Cut off and final merit BSF RORM की, इसके बारे में आपको बता दूं कि जिस दिन आपका लास्ट मेडिकल होगा उसके 45 डेज़ तक आप देखिए कहीं भी फ़ोन मत करना। आप बीएसएफ हेडक्वार्टर में जो कॉल करते हैं उसके रिकॉर्डिंग्स भेजते हैं, उसको कई हम सुनते रहते हैं, उसको उन ग्रुप्स में भी हम लोग हैं उसमें, लेकिन हम कभी भी आपके उसमें कमेंट नहीं करते हैं क्योंकि देखिए कई बार सही जानकारी देना जो है वो भी गलत हो जाता है। सर आप लिस्ट का लिस्ट का लिंक दे दिया गया है। Kaushal sir SSB head constable ministerial का टाइपिंग में बैक स्पेस काम करता है या नहीं? देखिए जब टाइपिंग होगी उस समय आपको बता देंगे। वैसे आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि यदि आप टाइपिंग की प्रैक्टिस करते हैं तो बैक स्पेस की आप आदत छोड़ दीजिए, क्योंकि वहाँ पर करेक्शन नहीं कर किया जाता है, उसमें सॉफ्टवेयर ऐसा होता है। आप प्लीज़ एसएससी जीडी मेरिट कब आएगी पता करके अपडेट कर दो। पता करके प्रीत मानेस 15 जनवरी से पहले पहले आपकी मेरिट जो है कंफर्म आ जाएगी, ऐसी हमारी जानकारी है। First view thanks video thanks जेविंग गेमिंग, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। एक दलाल का मेरे पास भी कॉल आई थी मेडिकल के समय, बॉक्सर दीपक, बहुत सारे कैंडिडेट्स के पास आई थी और कुछ कैंडिडेट्स इसमें फंस भी गए। हमें कॉल करते हैं कि पैसा दे दिया, अब वो कितना फेक है या कितना सही बात है। एडमिट कार्ड बाई पोस्ट आएंगे, बिल्कुल दीपक बाई पोस्ट भी आएगा, लिस्ट आ गई है। यदि आपको बाई पोस्ट लेटर नहीं मिलता है, आप अपने नाम के पेज वाला जो आपके नाम वाला जो पेज है उसका प्रिंट आप ले लीजिए, वही आपका कॉल लेटर हो जाएगा। पॉलीमेस्टिया री मेडिकल ये किस भर्ती में है ये आप पूरा डिटेल में बताएं। फाइनल मेरिट कब तक आएगा ये आरजे अट्ठारह आले। फाइनल मेरिट जिस दिन आपका लास्ट मेडिकल होता है उसके तीस सॉरी फोर्टी फाइव डेज़ तक आप वेट करना, उसके बाद कभी भी निकल सकती है। 45 से 46वें दिन भी आ जाए और 50 दिन भी लग जाए, 60 भी लग जाए, कोई फिक्स नहीं होता है। लेकिन 45 दिन तक साधारणतया मेरिट नहीं आती है। क्यों नहीं आती है उसकी वजह आपको बता देंगे अगले वीडियो में। ये सब मत सुनाओ भाई लोग, मुन्नी लाल ये सिर्फ एजुकेट करने के लिए सुनाया है। Thank you Parveen, Mohammad Shorab, धांधली कौन अब ये जो शब्दों का इस्तेमाल देखिए मोहम्मद शोराब आप करते हैं तो ये अच्छा नहीं है कि इस तरीके से आप सार्वजनिक रूप से इस भद्दे शब्दों का आप इस्तेमाल करें। कोई ना कोई तो कर ही रहा होगा। बीएसएफ जो खुद भर्ती करता है आरओआरएम की, उसके हिसाब से पुरानी भर्तियों के हिसाब से री मेडिकल के बाद कितने दिन बाद मेरिट आती है और कितने दिन बाद ज्वाइनिंग हो जाती है। 45 दिन मेरिट के लिए इंतज़ार करें और उसके बाद लगभग महीना भर जो है आप और इंतज़ार करें, लास्ट री मेडिकल जिस दिन ख़त्म होता है उसके बाद। ऐप लॉन्च हो गया है दोस्तों, ऐप को आप लिंक देख सकते हैं, नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐप का लिंक दे रहे हैं। आप हमारे तैयारी कर रहे हैं, आप विशेष रूप से ट्रेड्समैन की आप तैयारी कर रहे हैं तो आपको ट्रेडमैन का बेहतरीन जानकारी ये ऐप जो है, एकमात्र हमारा ऐप ऐसा है कि जो आपको ट्रेड से रिलेटेड क्वेश्चंस जो है वो प्रोवाइड करवा देगा। कैंडिडेट को क्यों सर सर बोल रहे हो? देखिए कौन बोल रहा है ये हम नहीं बोल रहे हैं, तालिब पूरा वीडियो देखो आप और उसके बाद कमेंट करो। फौज में भर्ती होने जा रहे हो तो चीज़ों को देखना और गौर से देखना फौज में सिखाया जाएगा आपको। फालतू का वीडियो क्या धर्मेंद्र मांडवी को हमने रिप्लाई किया है। अब देखिए धर्मेंद्र, हर किसी को अपनी बात कहने का हक है, जिसको जैसा लगता है वो अपना कमेंट कर दें। वो कॉल किया, एक दूसरे को कॉल किया और हम लोगों को सुना रहे हो। धर्मेंद्र आप मत सुनो ऐसा वीडियो यार, आपको यदि प्रॉब्लम लगता है तो। प्रताप सर जी वीडियो को अपलोड करो, अभी सिर्फ दो वीडियो डाली है, वीडियो डाली है प्लस दो कंटेंट भी डाल दिए हैं, नोट्स डाल दिए गए हैं ऐप पे, और क्वेश्चंस जो बार बार ट्रेड के क्वेश्चंस भी प्रोवाइड करवा दिए गए हैं। नाइस प्रेम, सफाई कर्मचारी का नेक्स्ट वीक पूरा हो जाएगा। प्रेम आपके क्वेश्चंस आ जाएंगे उस पर। सर मेरा री मेडिकल बत्तीस बटालियन आईटीबीपी सरसोल कानपुर में था। सर मेरा री मेडिकल फिट था पर कोई फिट का सर्टिफिकेट नहीं दिया है किसी को भी, बहुत सारे सेंटर्स पे नहीं दिया है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है आपको। आपको फिट बता दिया तो ये समझिए आपका रिकॉर्ड फिट का बन गया। मुझे स्टेमिंग की प्रॉब्लम है लेकिन मैं मेडिकल फिट हूँ, क्या मुझे बाहर कर देंगे? क्यों कर देंगे बाहर? कोई प्रॉब्लम ऐसी नहीं है, स्टेमिंग माइल्ड है, डॉक्टर के बोर्ड ने आपको फिट किया है तो आपको कोई दिक्कत नहीं है, आप टेंशन ना करें ऐसा। ज्वाइनिंग के टाइम पर मेडिकल होगा लेकिन वो कंप्लीट मेडिकल जैसा नहीं होता है, नॉर्मल मेडिकल होता है। सेवक कुमार बहुत बहुत धन्यवाद आपका, पॉजिटिव कमेंट आप करते हैं हमारे लिए।
सर मुझे एक क्वेश्चन पूछना है, जो बीएसएफ ट्रेडमैन का ज्वाइनिंग हुआ है वो लोग का अभी ट्रेनिंग नहीं किया, उनको डायरेक्ट ड्यूटी दे दिया। मैंने सुना है जो ट्रेड्समैन हैं उनको एसएससी जीडी जो लड़का ज्वाइनिंग करेगा उनके साथ एक साथ ट्रेनिंग होगा। देखिए, इस बात में कोई सच्चाई नहीं है। आपको बता देता हूँ कि training programme Delhi force headquarter से बनते हैं और अभी फरवरी तक जो ट्रेनिंग प्रोग्राम है उनको हाल्ट किया हुआ है और बीएसएफ ट्रेड्समैन का ट्रेनिंग प्रोग्राम अलग बनता है, जीडी के ट्रेनिंग के साथ उनका कोई तालमेल नहीं होता है। सर जी कुक के क्वेश्चन कब अपलोड? कुक के क्वेश्चन नरेंद्र संडे शाम तक निश्चित रूप से अपलोड हो जाएंगे, आपको अपडेट कर दिया जाएगा। ये एसएससी जीडी टारगेट ने क्या कमेंट किया है? दीपक ने लिखा है कि हम लोगों के लिए वीडियो इसलिए डाले हैं कि कम से कम आप लोग सावधान रहें। क्या sir? Thank you, thank you Deepak, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। एजेंट लोग जो हैं वो सक्रिय हो गए और एजेंट नहीं कहना चाहिए इनको, ये भड़वे हैं, भड़वे जो ठगी कर रहे हैं। और इन भड़वों को मैं बता दूं इनको कि आप एक घर तो डायन भी छोड़ती है, इनको तो छोड़ दो कम से कम, जो देश के लिए कुछ करने जा रहे हैं। जेब काटना है बाहर काट लो, किसी का भी चौराहे पर काट लो, किसी का मर्डर कर दो, ये सब आप काम करते हो। जो शर्मनाक काम है कि जो कैंडिडेट देश के लिए अपना सर्वस्व बलिदान करने के लिए जा रहे हैं उनको आप कटिंग कर रहे हो। आपकी जानकारी है, वहाँ पे ऑफिस से एड्रेस निकाल लिया, ये बहुत ज़्यादा काम चलता है। तो आप लोगों को टेंशन यहाँ पर करने की ज़रूरत नहीं है। आप सावधान रहें, सचेत रहें और इस प्रकार के कोई कॉल आते हैं अनजान नंबर के, उसको आप रिकॉर्डिंग करें और रिकॉर्डिंग जो है उसको सर्कुलेट करें, ताकि वो रिकॉर्डिंग्स जो है सर्कुलेट हम इसलिए करते हैं कि वो आप आवाज़ पहचान सकें यदि आपके पास भी कोई ऐसा कॉल आता है तो। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। यदि आपको कोई प्रॉब्लम होती है, विशेष रूप से हमारे जो मेडिकल री मेडिकल में जाने वाले कैंडिडेट्स हैं, आप एक्सरसाइज वीडियो के लिए या किसी प्रकार का भी आप जानकारी लेना चाहते हैं, आप नीचे डिस्क्रिप्शन पे व्हाट्सएप कीजिए। कॉल आप अनावश्यक नहीं करें दोस्तों, सभी कॉल हम अटेंड नहीं कर पाते हैं। तो अब रुकना नहीं, अब थमना नहीं, अब ठानना है, वर्दी को हर हाल में पाना है। जय हिंद।